So hello everyone, welcome back to my channel. तो ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि यूट्यूब पे थोड़ा पैनिक सा हो गया था कि 2000 के नोट्स बंद हो गए तो इसका इम्पैक्ट मार्केट में क्या पड़ेगा। देखो एक न्यूज़ आया था, बड़ा ही न्यूज़ कह सकते हैं इसको, why R B I withdrawn 2000 notes. तो ये न्यूज़ था मार्केट में, तो इसलिए काफ़ी यूट्यूबर्स ने ऐसा वीडियो बना रहे कि nifty अब crash कर जाएगा, nifty बिल्कुल crash कर जाएगा। तो मैं सोच रहा था कि यार ऐसा हो सकता है क्या, तो इस इसको पढ़ने की मैंने कोशिश की तो काफ़ी सारे ऐसा है, इंटरनेट ना आपको हर चीज़ बता देता है, आप अगर डेटा ढूंढना चाहो तो हर चीज़ बता देता है। तो देख लेते हैं कि क्या हुआ था एट नवंबर एट नवंबर 2016 को, तो उसी दिन डिमोनेटाइजेशन हुआ था। तो देख लेते हैं उस दिन हुआ क्या था। तो देखो ये कब का चार्ट मैंने लगाया ज़ेरोधा पे, देख लो, ये है एट नवंबर, ठीक है, एट नवंबर 2016, ये है एट नवंबर 2016। अब दो उस दिन हुआ क्या था, रात में अनाउंस हुआ था, तो मार्केट इंपैक्ट कब दिखाएगी, नेक्स्ट डे दिखाएगी। आठ को हुआ था ना, तो नौ को इंपैक्ट दिखाना चाहिए मार्केट को। तो देखो उस दिन हुआ क्या, लोग बस क्या बता रहे हैं, देखो मैंने भी कुछ वीडियोस देखा यूट्यूब पे, तो क्या बता रहे हैं कि बस छः परसेंट गिर गई मार्केट, वहाँ से छः परसेंट गिर गई बस। अब ये बताया उन्होंने कि वहाँ से छः परसेंट गिर गई, वहाँ से छः परसेंट फॉल हुई, उसके बाद बस सब चीज़ खत्म हो गया, ठीक है ना, छः परसेंट फॉल हो गई। अब छः परसेंट फॉल के बाद आप सब चीज़ बेच दो, ऐसा निकल जाओ मार्केट से, ये कर दो वो कर दो। इस बार भी यही होगा जैसे उस टाइम हुआ था, इस बार भी यही चीज़ रिपीट होगा, ऐसा वो बता रहे हैं, ठीक है। मैंने देखा कुछ वीडियोस, अच्छे खासे सब्सक्राइबर है उनके, बट ये चीज़ बता रहे हैं उन लोग। तो मैं आपको कुछ फैक्ट्स और डेटा पॉइंट्स बताना चाहता हूँ, तो आप एनालिसिस खुद कर सको, अच्छे से आप खुद एनालाइज करो कि क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। तो चलो डिस्कस कर लेते हैं उस पर। तो देखो क्या, क्या कितना परसेंट का फॉल हुआ था उस दिन। यहाँ से अगर खुल, यहाँ अगर क्लोज होती है मार्केट और यहाँ पे ओपन होती है कहीं पे, ओपन छोड़ो, लो कितना लगाई उस दिन, तो लो सही में लगाई है भाई कितना, 6.35% का लो लगाई है आसपास, ठीक है। अब एक ही 30 मिनट का कैंडल है ये, दिखा दूं मैं आपको, ये है 30 मिनट का कैंडल। अब 30 मिनट का कैंडल है, तुरंत रिकवर भी कर गई मार्केट, एक घंटे के अंदर अंदर मार्केट रिकवर करके कहाँ पे आ गई, यहाँ पे आ गई, ठीक है। और ये एवरेज प्राइस है, क्यों एवरेज प्राइस है, यहाँ पे मिला, यहाँ पे मिला, यहाँ पे मिला, यहाँ पे मिला, उसके बाद गिर गई, ठीक है। चलो उसको जाने दो, देखते हैं अभी क्या है, पहले देख भी लेते हैं कि ये सिचुएशन जो है अभी का वो क्या 2016 जैसा है भी कि नहीं, ये भी तो आप जान लो, ऐसे ही रैंडमली थोड़ी करोगे। तो यहाँ पे आ गए, तो रिकवर कितना परसेंट कर गई, इसको हटा देते हैं। अब देखो रिकवर कितना परसेंट कर गई, यहाँ से छः परसेंट का फॉल था, यहाँ पे आ गई तुरंत एक घंटे के अंदर अंदर, कितना परसेंट का रिकवर हो गया देखो, अब बस 2.5% बाकी है, ठीक है। उसके बाद क्या तुरंत रिकवर की है, तुरंत रिकवर कर गई है, देख रहे हो। नेक्स्ट डे 10 तारीख को मार्केट पूरा रिकवर कर चुकी है, उसके बाद फॉल हुई। अब मैं बताता हूँ कि क्यों फॉल हो रहा था मार्केट, और भी रीजंस थे, बस डिमोनेटाइजेशन नहीं था। और क्या उस टाइम का डिमोनेटाइजेशन अभी के डिमोनेटाइजेशन जो हुआ है, क्या ये डिमोनेटाइजेशन है भी, ये बराबर है भी, सेम चीज़ है, तो देख लेते हैं उसको। तो ये देखो मार्केट रिकवर कर चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट डे गिरी, अलग बात है वो क्यों गिरी मैं वो भी बता देता हूँ। कुछ रीज़न होगा, जो डिमोनेटाइजेशन हुआ था उसका कुछ रीजंस होगा, ठीक है, मैं मानता हूँ, बट मेजर रीज़न ये नहीं था, मैं बताता हूँ क्यों, ठीक है ना। मार्केट रिकवर कर गई, यहाँ पे मार्केट रिकवर कर चुकी है, फिर धीरे धीरे जो सेलिंग बाइंग चलते रहता है वो चलते रहता है। अब देखो उस टाइम का कंडीशन और अभी का कंडीशन में बहुत अंतर है, मैं बताता हूँ कि क्यों। तो नेक्स्ट डे का तो आपको सॉल्व हो गया, जो मार्केट में बोल रहे हैं कि बस छः परसेंट गिर गई उसके बाद गिरते ही चली गई, ऐसा नहीं हुआ, मार्केट रिकवर की है। अगर आपका कुछ भी पोजीशन है, ये है जो है, उसको खत्म करके जो भी हुआ, तो ये बस छः परसेंट का फॉल नहीं हुआ, ऊपर भी गई है मार्केट। अब देखो दूसरा एक इंपॉर्टेंट इवेंट था उस समय, ठीक है, एक इंपॉर्टेंट इवेंट था। अब आ जाते हैं क्या इंपॉर्टेंट इवेंट था वो, तो वो इंपॉर्टेंट इवेंट था यूएस का प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस। ये कैसे भूल गए यार आप लोग, बताए नहीं यूट्यूब पे। तो देखो 2016 में यूनाइटेड स्टेट्स का इलेक्शन था, ये इसका डेट देखो ट्यूसडे नवंबर 8 2016। ये किसी ने नोटिस किया? नहीं, क्यों नहीं? तो ये न्यूज़ आप देखना, मैं इसका भी आर्टिकल दे दूंगा। ये आर्टिकल क्या देना, आप लिखोगे विकीपीडिया पे तो आ जाएगा 2016 यूनाइटेड स्टेट्स इलेक्शन, तो ये भी था। अब आप बोलोगे इलेक्शन क्यों इंपॉर्टेंट है, यार कैसी बातें कर रहे हो। अभी कर्नाटक में इलेक्शंस था तो वहाँ पे बीजेपी हार गई, देखो पॉलिटिकली बात नहीं करेंगे, बट बीजेपी हार गई, तो बीजेपी हार गई तो लोग पूछने लगे क्वेश्चंस कि यार मार्केट में क्या इंपैक्ट होगा। जब एक स्टेट में जब इलेक्शंस होता है तो इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है इंडिया के share market के लिए, तो यूएस का इम्पैक्ट नहीं रहेगा क्या मार्केट में? हाँ, यूएस का इम्पैक्ट नहीं रहेगा। अगर यूएस का इम्पैक्ट नहीं है तो क्यों देखते हो डाउ जोन्स, क्यों देखते हो डाउ जोन्स, नैस्डैक क्यों ट्रैक करते हैं हम लोग, हाँ क्यों ट्रैक ट्रैक करने लगते हैं, ग्लोबल मार्केट का नाम ही क्यों आता है फिर? तो ये हर चीज़ कनेक्टेड है, ग्लोबलाइजेशन की वजह से ना हर चीज़ कनेक्टेड है। हम लोगों की टेक वाली कंपनी यूएस से कनेक्टेड है, तो हर चीज़ कनेक्टेड है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी बड़ा इवेंट, और ये बहुत बड़ा इवेंट है, समझ रहे हो, प्रेसिडेंट का इलेक्शन ना काफ़ी बड़ा इवेंट है। अभी कैसे हमारे यहाँ इलेक्शंस होने वाले हैं 2024 में, 2024 में इलेक्शंस होने वाले हैं, तो कैसे हम लोगों के यहाँ अभी से चर्चा है, बात हो रही है इसकी कि 2024 में कौन आएगा, बीजेपी आएगी, कांग्रेस आएगा, कौन आएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, ठीक है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, इलेक्शंस वगैरह इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। तो ये देखो इसका नवंबर 8 2016 का ये इलेक्शंस भी था, यूनाइटेड का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। अब ये हमारे इंडिया में मार्केट बस पैनिक नहीं कर रही थी उस टाइम, बाकी हर मार्केट में अप डाउन चल रहा था, ठीक है, वोलेटाइल हर मार्केट थी, तो हमारा मार्केट भी इस वजह से भी रिएक्ट कर रहा था काफ़ी। अब देख लेते हैं, उसके बाद देख लेते हैं हम लोग कि 2016 का जो केस था और अभी का केस क्या इक्वल है। तो देखो 2016 में हम लोग जो कैश इस्तेमाल कर रहे थे ना, जो कैश हम लोग यूज़ कर रहे थे, देखो 2016 का ये रहा, ठीक है, 2016 और सितंबर 2022। तो देखो उस टाइम जो डिजिटल ट्रांजैक्शन था यूपीआई के थ्रू वो 0.38 करोड़ था। देखो वैल्यूज इन करोड़ है, ठीक है ना, ये मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ फैक्ट्स, ठीक है, इसको देखो इंपॉर्टेंट है ये। अब ये डेटा मैं अपने मन से नहीं ले आया, ठीक है, ये सोर्स कहाँ दिख रहा है आपको, source, source NPCI national payment corporation of India का सोर्स है ये, मैं अपने मर्जी से नहीं बता रहा, ये ये एनपीसीआई का सोर्स है, समझ गए, उन्होंने ये डेटा दिया, मैं अपने मन से नहीं बता दे रहा ये डेटा कि हाँ ये हो गया चलो कर लो। तो देखो कितना चेंज हुआ है अब तब से मार्केट। तब 2016 में 0.38% का हम लोग में 0.38 करोड़ का बेसिकली हम लोग का डिजिटल ट्रांजैक्शन था यूपीआई के थ्रू। अब देखो ये कितना बढ़ चुका है, ठीक है, eleven lakh sixteen thousand four hundred thirty eight crore हो गया है, समझ रहे हो, eleven lakh sixteen thousand four hundred thirty eight crore. मैं फोर हंड्रेड थर्टी एट करोड़ बस नहीं बोला, इलेवन लैक्स, समझ रहे हो कितना बड़ा नंबर है ये, eleven lakh sixteen thousand four hundred thirty eight crore हो चुका है ये। तो ये नंबर काफ़ी इंक्रीज हो चुका है। तो ये सिनेरियो और अभी का सिनेरियो इक्वल नहीं है, ठीक है, 2016 का सिनेरियो और अभी का सिनेरियो इक्वल नहीं है, ये तो आपको पता चल गया। तो एक रीज़न मिला आपको, अब देख लेते हैं कुछ और रीज़न, ठीक है। क्या एस जी एक्स nifty कुछ रिएक्ट कर रही है? क्योंकि मार्केट तो खुली थी ना, ग्लोबल मार्केट तो खुली हुई थी, तो ग्लोबल मार्केट कुछ रिएक्ट की, जो देख लेते हैं एस जी एक्स nifty का क्या हाल है। तो देखो ये है ग्लोबल मार्केट्स, ये है ग्लोबल इंडेक्सेस, तो एस जी एक्स nifty ये रही, कुछ रिएक्ट की है एस जी एक्स nifty क्या, कुछ रिएक्ट की है एस जी एक्स nifty? मेरे को तो नहीं लग रहा यार, ठीक है। डाउ जोन्स 0.32% यार इतना कोई ये कोई रिएक्शन नहीं हुआ, ठीक है ना। ये मार्केट अभी भी आप देखोगे तो वोलाटाइल ही चल रही है, 2-3 दिन पहले से nifty वोलाटाइल ही है, ये सब कोई रिएक्शन नहीं होता। नैस्डैक कुछ रिएक्शन नहीं हुआ, ठीक है। यही तीन देखते हो ना आप, S G X Nifty majorly देखते हो। सेशन तो था कल खुला हुआ था, जब से न्यूज़ आया था, न्यूज़ तो लगता है आठ थी, सात, सात से आठ या नौ बजे आ चुका था, ठीक है, आठ बजे के आसपास आया था। ये तो खुला था, लेट तक खुला था, ये भी लेट तक खुला था। मेरे को तो कोई मूवमेंट नहीं दिख रहा, आपको दिख रहा है तो बताओ, ठीक है। तो एस जी एक्स nifty में भी कुछ नहीं दिख रहा। अब एक चीज़ और दिखा देता हूँ मैं आपको, एक आर्टिकल मैं पढ़ रहा था अभी, कौन सा आर्टिकल मैं पढ़ रहा था देखो, एक मनी कंट्रोल का आर्टिकल है, 5 reasons why it is wrong to compare rupee two thousand note withdrawal to demonetisation of 2016, ठीक है। क्यों हम लोग 2000 का जो नोट विड्रॉ हुआ है उसको हम लोग डिमोनेटाइजेशन जो 2016 में था उससे कंपेयर नहीं कर सकते, क्यों नहीं करना है, क्यों नहीं करना है। अब आर्टिकल देखते हैं, काफ़ी अच्छा पॉइंट्स लिखा हुआ है इसमें। तो आप फैक्ट्स पे बात करो, ठीक है ना, ज़बरदस्ती का कुछ भी नहीं। देखो अब देयर आर 5 रीजंस। पहला रीज़न क्या है, जो 500 और 1000 का नोट था 2016 में वो 86% मार्केट का होल्ड करता था। जो मार्केट में सर्कुलेशन था ना मनी का, वो 86% होल्ड करता था 500 और 1000 का नोट, ठीक है। अब वो क्या हुआ, इनवैलिड कर दिया था overnight by prime minister Narendra Modi. अब न्यूज़ क्या था उस टाइम की इनवैलिड हो गया था रात से, मतलब 12 बजे के बाद से वो नोट यूज़ ही नहीं कर सकते थे आप।
समझ रहे हो? ये सब चीज़ आपको समझना पड़ेगा। आप उस, उसको यूज़ ही नहीं कर सकते थे। लेकिन अभी ऐसा हुआ है क्या? नहीं, अभी बस 2000 का नोट इनवैलिड हुआ है, लेकिन ये ऐसा नहीं हुआ है कि ओवरनाइट हो गया है, ठीक है। आपको टाइम मिला है, अभी लीगल टेंडर रहेगा ये, आप इसको यूज़ कर सकते हो बाहर, ठीक है, इसको यूज़ कर सकते हो बाहर। इसका मैं डेट आगे बताऊंगा कि कब तक इसको यूज़ कर सकते हो। और अभी इसको आप आरबीआई में आराम से जमा कर सकते हो, प्लस इसको मार्केट में भी यूज़ कर सकते हो आप। इस 2000 का नोट अगर जाके आप शॉपकीपर को दोगे तो वो लेगा, ठीक है, वो लेगा। हाँ, ये बात अलग है कि अब देखो मार्केट में इस तरह का न्यूज़ है तो शॉपकीपर एक बड़ा अमाउंट लेने से मना करेगा आपका 2000 में। शॉपकीपर एक बड़ा अमाउंट ना, अब आप 50 लाख दे दोगे, 5 लाख दे दोगे तो वो थोड़ा नहीं लेगा, ठीक है ना। बट आप एक दो नोट लो दोगे तो वो लेगा, क्योंकि ये लीगल टेंडर है अभी। बट 500 और 1000 के केस में ऐसा नहीं था। उस केस में था कि रातों रात इनवैलिड हो गया भाई, अब तुम डायरेक्ट जाओ बैंक में या आरबीआई के पास, ठीक है। तो ये बड़ा एक ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये चीज़ अगर आप समझ गए ना तो आप समझ गए बहुत चीज़। तो अब दूसरा रीज़न देख लेते हैं। देखो, there is not the reason to panic for the honest citizen which legit, legit sources of 2000। जिसके पास 2000 का लेजिट सोर्सेज है ना, मतलब जिसके पास ब्लैक मनी नहीं है, उसको 2000 का नोट में कोई दिक्कत नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि आप एक्सचेंज कर सकते हो। The time until September 30 for the public to do this. आप 30 सितंबर तक कर सकते हो इस चीज़ को एक्सचेंज, ठीक है, इस चीज़ को एक्सचेंज कर सकते हो 30 सितंबर तक। और अभी भी मार्केट में आप किसी को दोगे तो वो एक्सेप्ट करेगा, अभी भी किसी को अगर मार्केट में दोगे तो वो एक्सेप्ट करेगा। बट 2016 के केस में ये नहीं था, 2016 के केस में रातों रात ये चीज़ बंद हो गई थी, ठीक है। तो दूसरा रीज़न आपने देखा। अब मैं इस आर्टिकल का लिंक आपको दे दूंगा, आप चाहो तो पढ़ लो, ठीक है। अभी बैंक आपको आरबीआई ने गाइडलाइन दिया है कि आप 20,000 can be exchange starting from Tuesday, there is no restriction to deposit 2000 notes. तो आप काफ़ी सारा रूल्स है, आप पढ़ लो। मैं ओवरऑल डिस्कस कर रहा हूँ, वीडियो नहीं तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है। मैंने आपको आर्टिकल का लिंक दे दूंगा। तो अब देखो 3 देख लेते हैं, 3 क्या बोल रहा है। Like the rupees 500 and 1000 note in circulation. तो देखो जो 500 और 1000 के नोट थे वो क्या बोला मैंने, 85% मार्केट में सर्कुलेट होते थे, जो मैंने हम लोगों ने 1 में देखा, फर्स्ट पॉइंट में देखा था। तो लेकिन 2000 का जो नोट है ना वो बहुत स्मॉलर पोर्शन में टोटल करेंसी का, ठीक है, बहुत स्मॉलर पोर्शन में टोटल करेंसी का। जो जो कॉमन पीपल है ना उनके पास उतना पैसा वो है ही नहीं। आप खुद देखो ना, आप खुद सोचो, अगर प्रैक्टिकली बोले, मैंने कितनी बार एयरपोर्ट से एटीएम से निकाला है पैसा, ठीक है, मैं एयरपोर्ट ट्रैवल करते रहता हूँ तो एयरपोर्ट में मैंने काफ़ी बार निकाला है, लगभग पा-, फाइव के निकाला है, ठीक है, टेन के निकाला है। यार 2000 का एक भी नोट तो आना चाहिए था ना, 2000 का एक भी नोट आना चाहिए था ना, पाँच के में आ जाता, दस के में आ जाता, लेकिन नहीं आया। क्यों नहीं आया? सब नोट पाँच पाँच सौ का आ रहा था, ठीक है ना, पाँच पाँच सौ का सारा नोट पाँच पाँच सौ का आ रहा था। तो आरबीआई बहुत दिन पहले से ही ये देखो, आप न्यूज़ अगर फोकस से पढ़ते हो ना तो आरबीआई बहुत दिन से ऐसा बता रही थी, और काफ़ी सारे आर्टिकल भी आपने देखे होंगे कि 2000 का नोट मार्केट में नहीं है। आरबीआई ने इसका प्रिंटिंग भी कम कर दिया था, तो ये नोट मार्केट में 2000 के नोट थे ही नहीं।
तो ये चीज़ थोड़ा सा पहले से सबको पता था कि ये चीज़ कभी भी हो सकता है। रिटेल पब्लिक, आम पब्लिक, हम जैसे लोगों को नहीं पता होता, बट काफ़ी लोगों को ये आइडिया था कि ऐसा चीज़ हो सकता है। और ये जो 2000 का नोट है ना, हम लोगों के पास नहीं है मेजर क्वांटिटी में। तो the kind of panic that was visible during the note ban is unlikely this around. तो उस दिन जो रातों रात बंद हुआ था, एक तो रातों रात बंद हो गया, और वो जो हंड्रेड, अ, फाइव हंड्रेड का नोट था और वन थाउजेंड का नोट था, वो 85% का सर्कुलेशन में था मार्केट में, ठीक है, इसलिए पैनिक हो गया, ठीक है ना। 85% सर्कुलेशन बहुत बड़ा होता है, लेकिन इसका सर्कुलेशन बहुत कम है। 2000 का जो नोट है उसका सर्कुलेशन बहुत कम है, समझ गए। तो इसलिए ये भी रीज़न है कि पैनिक कुछ पैनिक का रीज़न है ही नहीं, ठीक है ना। देखो अब ये रीज़न पढ़ लेते हैं। Fourth, the withdrawal of 2000 rupees note wasn't unexpected. ये अनएक्सपेक्टेड नहीं था, क्योंकि आरबीआई आपको ना <clears throat> आप अगर सर्कुलर वगैरह पढ़ते रहोगे तो आरबीआई काफ़ी बार बिल्स वगैरह में ना डिस्कस की हुई है, काफ़ी बार डिस्कस हुआ है ये चीज़ कि 2000 का नोट मार्केट में कम है, एटीएम में नहीं मिलता, कहाँ गया ये नोट। तो ये काफ़ी बार न्यूज़ आया हुआ था, और तो ये चीज़ थोड़ा सा ना अनएक्सपेक्टेड नहीं था। पिछली बार जैसा 2016 में ना बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था कि ये क्या हो गया रातों रात, बट ये अनएक्सपेक्टेड नहीं है। प्लस आपके पास टाइम है, ठीक है, मार्केट में अभी लीगली इसको लीगल टेंडर है ये, तो मार्केट में इसको लीगली आप किसी भी शॉपकीपर को दे सकते हो। अगर आपके पास डिसेंट अमाउंट है, ठीक ठाक अमाउंट है, लीगल तरीके से वो अमाउंट है, तो आप बैंक में भी उसको चेंज करवा सकते हो, ठीक है ना। तो अभी कुछ पैनिक वाला सिचुएशन मुझे दिख नहीं रहा, ठीक है ना, काफ़ी मैंने पढ़ा है इस चीज़ के बारे में। अब देखो एक फिफ्थ रीज़न देख लेते हैं। ये जो फिफ्थ रीज़न है ना, this is not the first time RBI has withdrawn notes from circulation. ये पहला टाइम नहीं है, ठीक है। 2013-14 में भी यही चीज़ हुआ था, कंप्लीटली विड्रॉ की थी आरबीआई सर्कुलेशन से पैसा prior to 2005 and there we get time to post of the proof of identity. उस समय आपको सबमिट करना पड़ता proof of identity and residence. तो ये देखो क्या बोलना चाह रहा है, ये बोलना चाह रहा है कि हम लोग इसको जो है ना अभी का जो कंडीशन है उसको 2016 से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि 2016 में डिफरेंट चीज़ हुई थी। हम लोग इसको कंपेयर कर सकते हैं 2013 और 14 के लिए। क्यों? क्योंकि उस समय पुराने नोट्स बंद कर दिए गए थे और नए नोट्स, नए करेंसी इशू करने वाले थे। अब पुराने करेंसी को आपको सबमिट करने के लिए प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी और रेसिडेंस देना पड़ता। और यहाँ क्या लिखा है, RBI conduct such exercise once in a while, once in a while as a part of clean note policy, ठीक है, as a part of clean note policy. The short point is withdrawal of 2000 note can be compared only to what has happened in 2014 rather than the demonetization drill in 2016। तो 2016 से आप इसको कंपेयर नहीं कर सकते, 2014 से कंपेयर कर सकते हो। क्यों? क्यों कंपेयर कर सकते हो? क्योंकि देखो अभी कोई नोट बैन नहीं हो गया, ठीक है ना, आपको समझना पड़ेगा, नोट बैन नहीं हुआ है रातों रात। हाँ, वो नोट्स ले रहे हैं वापस और यही चीज़ सेम चीज़ हुई थी 2014 में, तो इसको आप 2016 से नहीं 2014 से कंपेयर कर सकते हो, ऐ-, ऐसा इनका कहना है। अब मनी कंट्रोल में आर्टिकल छपा यार, तो ऐसे ही रैंडमली तो छाप नहीं दिए होंगे, ठीक है ना, ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा। तो फाइनल टेक अवे क्या है <clears throat> ये भी पढ़ लो। To sum up, there is no reason for the public to panic. Public को पैनिक करने का कोई रीज़न ही नहीं है जब तक कि आपके पास लेजिट पैसा है। ये मैं भी बोल रहा हूँ, जब, जब तक कि आपके पास लेजिट पैसा है ना, आपको कोई पैनिक करने का नीड ही नहीं है। क्यों? क्योंकि आराम से आरबीआई ने टाइम दिया है, एक्सेप्ट कर रही है वो अभी 2000, मार्केट में भी एक्सेप्टेंस है उसका भी, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं है, 4 मंथ्स है आपके पास to get rid of 2000 rupees, ठीक है। By depositing the amount, the RBI has finally drawn the curtain for the pink notes, sufficient precaution and has taken to likely end up the chaos. तो यही है, अभी लेजिट है नोट, अब जाके लेजिट तरीके से अगर, अगर आपने कमाया वो पैसा तो बैंक भी ले रही है, ठीक है, शॉपकीपर भी ले रहा है, 4 मंथ्स का टाइम है आपके पास, ठीक है। तो हर चीज़ देखो, अब मार्केट कल मान लो कि ठीक है, देखो फैक्ट्स शेयर करना ना अपना ड्यूटी है, ठीक है। अब आ जाते हैं रिसेंट चार्ट पे, फैक्ट्स शेयर करना अपना ड्यूटी है, बट अब मार्केट कल फॉल कर सकती, मंडे को फॉल कर सकती है, हाँ फॉल कर सकती है, ऊपर जा सकती है, हाँ ऊपर जा सकती है। इस चीज़ का रोल बहुत मिनिमल रहेगा। ये जो आपने न्यूज़ देखा ना 2000 नोट का, इसका रोल मिनिमल रहेगा, बहुत ज़्यादा कुछ रोल नहीं रहेगा। अब देखो ना, मार्केट तो पहले से भी वोलेटाइल ही है, कौन सा शांत बैठती है, हाँ कौन सा शांत बैठ रही है, देखो तो इसको शांत बोलेंगे, इसको शांत बोलेंगे, इसको कैसे शांत बोल दोगे, शांत थोड़ी है मार्केट। अब कल, कल फिर 2% गिर जाएगा, मान लो कि परसों खुलता है मार्केट, चलो मान लेते हैं मंडे को खुलती है मार्केट, माइनस दो परसेंट आ गया, ठीक है, या प्लस दो परसेंट आ गया, कुछ भी हो सकता है, प्लस दो परसेंट आ गया, तो आप बोलोगे अरे काफ़ी सारे यूट्यूबर बोलेंगे हाँ हाँ ये 2000 का नोट से हो गया। अरे वैसा थोड़ी होता है यार, मार्केट का तो रूल ही है कि ऊपर नीचे जाएगी, तो उसको हर अब किसी न्यूज़ से जोड़ना तो क्या कर सकते हो, किसी न्यूज़, न्यूज़ से जोड़ दो तो न्यूज़ से जोड़ दो। अब सोचो ना, बाकी सारे यूट्यूब, यूट्यूब चैनल बोल रहा हूँ मैं, न्यूज़ चैनल के पास सब इतने दिन तक बहुत सारा न्यूज़ था, कल एक न्यूज़ आ गया तो सारे यूट्यूब चैनल वही न्यूज़ दिखा रहे हैं। तो मेरा कहना है कि पुराना न्यूज़ का क्या हुआ, फिर जो ओल्ड न्यूज़ था उसका क्या हुआ। तो जो मार्केट में ट्रेंडिंग टॉपिक रहता है ना, उसमें लोग यूट्यूब पे वीडियो भी बनाते हैं और न्यूज़ चैनल पे वही दिखाती है, टीआरपी भी खाती है, तो हर चीज़ होता है। बाकी मेरा कहना है कि अब कोई मर्डर वर्डर नहीं हो रहा क्या, ये कल कोई मर्डर वर्डर नहीं हुआ क्या, हाँ, लेकिन किसको फोकस करना है यार, सब एकदम ट्रेंडिंग न्यूज़ को बताएंगे, ठीक है। अभी ये 2000 का नहीं होता तो वो मर्डर का न्यूज़ कवर कर रहा होता, तो उसको इस तरीके से दिखाते कि कितना बड़ा हाइप वाला चीज़ है। तो अभी 2000 का न्यूज़ है, 2000 नोट वाला न्यूज़ है, तो उसको एकदम इस तरीके से दिखाएंगे ना कि क्या हो गया, ठीक है। अभी का क्लिप कम, 2016 का क्लिप, 2016 का क्लिप आपको ज़्यादा दिखा देंगे क्योंकि आप पैनिक कर जाओ। तो ये सब छोड़ो, फैक्ट्स पे ध्यान दिया करो, ठीक है ना। फैक्ट्स ध्यान दोगे तो आपको सब समझ में आएगा। अब मैं अगेन बोल रहा हूँ कि मार्केट कल ऊपर भी निकल सकती है मंडे को, नीचे भी निकल सकती है। इसमें जो 2000 का नोट वाला न्यूज़ है ना, इसका रोल कम रहेगा, ठीक है ना, इसका रोल कम रहेगा। मैंने आपको काफ़ी पॉइंट दिखा दिया कि क्यों रोल कम रहेगा। और दूसरी बात, जो मार्केट में पैसा आता है ना, जो अपने मार्केट में पैसा आता है वो हर पैसा लीगल रहता है, ठीक है ना, चाहे उसको मतलब नहीं ज़्यादा 2000 की चीज़ से, ठीक है ना, हर पैसा लीगल रहता है। कैसे लीगल रहता है? आप कभी भी ज़ेरोधा में पैसा डालते हो, कभी भी ज़ेरोधा में पैसा डालते हो तो क्या वो पैसा कैश में डालते हो क्या? हाँ, फायर्स में पैसा डालते हो तो क्या पैसा कैश में डालते हो क्या? कैसे डालते हो? यूपीआई के थ्रू डालते होगे, ठीक है, नेट बैंकिंग के थ्रू डालते होगे, ठीक है, और किस चीज़ के थ्रू डालते हो आप, और क्या है, और, और क्या है, और ये यही बेसिक बेसिकली यही दोनों चीज़ के उस पर डालते होगे ना, या बैंक अकाउंट के थ्रू डालते होगे। तो पैसा तो कैश में थोड़ी डल रहा है, पैसा का कैश का रोल कम हो गया है, ठीक है ना, कैश का रोल थोड़ा कम हो गया है। लेकिन हाँ, कुछ सेक्टर्स पे इफेक्ट पड़ेगा पड़ेगा जैसे रियलिटी वाला सेक्टर हो गया आपका, रियल एस्टेट वाला सेक्टर, ये सब चीज़ में कैश में डीलिंग ज़्यादा होती है, ठीक है ना, कैश में डीलिंग ज़्यादा होती है। बट 2016 का टाइम और 2022 से 23 वाला टाइम काफ़ी चेंज हो चुका है अब समय, ठीक है। अब ज़्यादातर ट्रांजेक्शन आपका ना ऑनलाइन वे में होता है। ऑनलाइन वे में ट्रांजेक्शन होने से फ़ायदा क्या होता है, देखो ब्लैक का चांसेस ख़त्म हो जाता है हर चीज़ में, ठीक है, क्योंकि कैश में डील नहीं हो रहा है, हर चीज़ का रिकॉर्ड है, हर चीज़ का रिकॉर्ड है गवर्नमेंट के पास। अगर आप कैश में ट्रांजेक्शन नहीं करते हो और यूपीआई वगैरह का ट्रांजेक्शन करते हो तो रिकॉर्ड, हर चीज़ का रिकॉर्ड रहता है, देखते हुए ट्रांजेक्शन आईडी वगैरह जनरेट हो जाता है तुरंत। तो वही है, मार्केट बहुत बदल गई है। 2016 का केस और 2023 वाला केस में काफ़ी डिफरेंस है, हमने देखा अभी काफ़ी डिफरेंस है। इस समय एट्टी, 2016 में 85% मार्केट में जो करेंसी थी वो 500 वाली और 1000 वाली थी, ठीक है। अभी ये चीज़ नहीं है, अभी जो 2000 का नोट जो हुआ है उसका सर्कुलेशन ही कम है, ठीक है ना। और ये ओवरनाइट बैन हो गया था, ये ओवरनाइट कुछ बैन नहीं हुआ। तो ठीक है, आप वीडियो देखना, मैं ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं खींचूंगा। कोई मार्केट में तो सिचुएशन नहीं है ऐसा पैनिक वाला, ग्लोबल मार्केट भी नहीं दिख रहा मुझे, कुछ नहीं दिख रहा। तो देखते हैं मंडे को मार्केट देखते क्या ऐसा होता है। तो ठीक है गाइस, थैंक यू.